हेलो, राधे राधे, आप सब कैसे हैं? मैं आशा करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। आपके बिगड़ते हुए कामों को बहुत ही आसान तरीके से कर पाएँ। बस ऐसी ही खास और उपयोगी टिप्स लेकर के आई हूँ जिससे समय और पैसा दोनों बचे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। मेरी पहली टिप यहाँ पर बंदा को लेकर के है। अक्सर हम लोग समूचा बंदा तो लेकर के आते हैं पूरा, लेकिन हम लोग को उसको सिर्फ़ आधा यूज़ करना होता है। तो आप जब भी बंदा आधा आधा यूज़ करें तो आप उसमें इसी बंदे का एक पत्ता इस तरह से इसमें रख के जब किसी पॉलीथीन में बाँध के रखेंगी तो ये बंदा बिल्कुल भी खराब नहीं होगा और करीबन तीन से चार दिन तक बिल्कुल फ्रेश रहेगा। तो यह मैंने आधा यूज़ किया था, आधा मैंने इसका पत्ता लगा के रख दिया था। तो चलिए मैं इसकी एक टिप बताती हूँ। जैसे हम लोग कुछ चाउमीन बनाते हैं या वेज रोल बनाते हैं तो हम लोग को महीन बंदे की ज़रूरत होती है कि पतला पतला काटें। तो जब हम लोग चाकू से काटते हैं तो वो अच्छा नहीं करता है और बहुत मोटा कटता है। तो हम लोग को बड़ी प्रॉब्लम होती है। हम लोग सोचते हैं ऐसा क्या करें जिससे हम लोग बंदा कट करें तो एकदम महीन महीन चॉप हो। तो यहाँ पर हम लोग देखिए जिससे हम लोग आलू वगैरह छीलते हैं तो बस उसी से हम लोग को अच्छे से बंदे को ग्रेट करना है। तो ये देखिए इस तरह जब आप बंदे को काटेंगी तो एकदम महीन महीन पतले पतले इसके पत्ते कटेंगे और बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो हम लोग को ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता। अगर यही चीज़ हम लोग चाकू से काटेंगे तो इसमें बहुत टाइम लगता है और मोटे मोटे पीस भी इसके कट होते हैं। तो जब हम लोग इस आलू आलू छीलने वाले ग्रेटर से जब हम लोग बंदे को इस तरह कट करेंगे तो देखिए कितने महीन महीन इसके पत्ते कटे हुए हैं। और जब हम लोग चाउमीन बनाएँगे या वेज रोल बनाएँगे या हम लोग सब्ज़ी भी बनाएँगे तो ये देखने में बहुत अच्छा लगेगा। तो आगे से आप लोग इसका यूज़ करके बहुत अच्छी डिश भी बना सकते हैं। मेरी अगली टिप यहाँ पर बुक को लेकर के है। जब ऐसा होता है ना कि बच्चे पढ़ रहे हो या हम ही लोग अपनी फेवरेट मैगजीन या बुक पढ़ते हैं तो हम लोग इस तरह से पढ़ने लगते हैं, लेकिन कभी पंखा वगैरह चल रहा हो तो ये पन्ने उड़ने लगते हैं। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही सिंपल सा आइडिया है। यहाँ पे हम लोग ले गए एक रबड़ बैंड और अपनी रबड़ बैंड को हम लोग इस तरह से इसमें लगा देंगे, इससे पन्ने उड़ेंगे भी नहीं। और इसमें एक बहुत फ़ायदा ये भी है कि जब हम लोग बुक वगैरह पढ़ते हैं तो अपना फेवरेट पन्ना छोड़ देते हैं कि इस पेज नंबर पे हम लोग फिर से पढ़ेंगे, लेकिन हम लोग पेज नंबर याद नहीं रखते हैं और वो गुम हो जाता है। लेकिन आप जब इस तरह से रबड़ बैंड लगाकर बुक में रखेंगी तो हम लोग को जब भी पढ़ना होगा कि कौन से पेज नंबर पर हम लोग ने बुक बंद करी थी, ये रबड़ बैंड की हेल्प से बहुत ही आसानी से ढूंढ लेंगे और फिर से अपनी जो कहानी पढ़नी है या बुक पढ़नी है तो बहुत ही आसानी से पढ़ लेंगे। ये बहुत ही यूजफुल टिप्स है। मेरी अगली टिप्स यहाँ पर नेल पॉलिश को लेकर के है। अक्सर ऐसा होता है ना कि हम लोग नेल पॉलिश लाते हैं, नहीं लगाते हैं, वो रखे रखे सूख जाती है, नेल पॉलिश सूख जाती है, पूरी भरी भी रहती है, हम लोग को ऐसे ही फेंकना पड़ता है। तो आप नेल पॉलिश को बिल्कुल भी ना फेंकें, इसको बहुत ही अच्छे से रखें। आपको एक छोटा सा उपाय बताती हूँ। यहाँ पे हम लोग जो नेल रिमूवर जो हम लोग नेल में नेल पॉलिश हटाने के लिए यूज़ करते हैं तो बस उसी का हम लोग का यूज़ करना है। यहाँ पे करीबन पाँच से छह बूंद हम लोग इसकी इस नेल पॉलिश में डालेंगे। तो आपको देखिए, यहाँ पे थिनर को करीबन छह से सात बूंद आप इस नेल पॉलिश में डालेंगी तो हम लोग की जो नेल पॉलिश एकदम गाढ़ी हो गई है, वो थोड़ी लिक्विड फॉर्म में हो जाएगी और बहुत बहुत ही अच्छे से लगेगी। तो यहाँ देखिए, मैंने करीबन छह से सात बूंद डाली है, उसको फिर अच्छे से मैंने नेल पॉलिश को इस तरह से हिला लिया, जिससे वो सारी अच्छे से चीज़ें, दोनों चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएँ। चलिए आपको अब लगा के दिखाती हूँ कि पहले नेल पॉलिश कैसी लगी थी। अब मैं दोबारा जब मैंने इसमें नेल रिमूवर डाल दिया है तो बहुत ही अच्छे से इसमें देखिए नेल पॉलिश लगने के लिए तैयार हो गई है। तो आगे से आपकी नेल पॉलिश सूख जाए या थोड़ी गाढ़ी हो जाए तो इसको आप बिल्कुल भी ना फेंकिए। दो मतलब कुछ बूंदे इसमें जब आप डालेंगी थिनर की तो ये फिर से पहले जैसी हो जाएगी। तो ये बहुत ही यूजफुल टिप्स है। आप लोग इस टिप्स के थ्रू अपने बहुत सारे पैसे भी बचा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मेरी अगली टिप जैकेट को हो या हुडी को लेके है, हम लोग क्या करते हैं, ऐसे ही इसको तहाते हैं और उसको उठा के रख देते हैं। इससे ये स्पेस भी बहुत लेती हैं और अचानक से खुल भी जाती हैं। तो हम लोग इसको ऐसे तहाएँ कि ये बिल्कुल भी खुली ना रहे और ज़्यादा स्पेस भी ना लें। तो यहाँ पर देखिए आपको जैकेट को इस तरह से रखना है। फिर हम लोग को दोनों साइड की जितनी भी जैकेट हैं तो इसको इस तरह से मोड़ देना है अंदर की तरफ़। जब हम लोग इस तरह से मोड़ेंगे तो ये बहुत ही कम स्पेस भी लेगी और आराम से आ भी जाएगी। तो फिर देखिए अंदर जब हम लोगों ने बाहें इसके अंदर कर दी हैं, उसके बाद फिर से एक बार फोल्ड करेंगे दोनों तरफ़ से और फिर नीचे से ऊपर की तरफ़ फोल्ड करने के बाद जो हम लोग की कैप होती है, हुडी में लगी होती है, उसी हुडी के अंदर हम लोग को इस तरह से कर देना है। तो ये देखिए बहुत ही इजी तरीका है जिससे हम लोग के कपड़े सेफ़ भी रहेंगे। ऐसा नहीं है कि हम लोग उठा के इधर उधर रखेंगे तो ये तुरंत खुल जाए जैकेट, ये बिल्कुल अपनी जगह पे फिक्स रहेगी और बिल्कुल भी इधर उधर खुलेगी नहीं। तो ऐसे ही हम लोग जब जैकेट अपने हैंगर में हैंगर में करके कहीं भी टांगते हैं तो इसकी बाह की वजह से ये काफ़ी स्पेस भी लेती है। तो आपको सिंपल सा आइडिया बताऊँगी जिससे ये ज़्यादा स्पेस भी ना ले और हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा जैकेट हो या स्वेटर हो उसको बहुत ही आसानी से टांग सके। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, जो जैकेट की जो बाहें होती हैं उसको हम लोग इसी जैकेट के अंदर कर देंगे। तो हम लोग दोनों साइड की जो दोनों बाहें उसको जब अंदर कर देंगे तो ये कम स्पेस भी लेंगी और बहुत आसानी से हम लोग इसको कहीं हैंग करेंगे तो तीन से चार से जैकेट आराम से आ भी जाएँगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने दोनों इसकी जो बाह थी वो अंदर कर दी है। तो बस अब हम लोग इसको टांग के दिखाएँगे तो ये देखिए कितना कम स्पेस ले रही है। इससे ये नहीं है कि अगल बगल जितनी भी है तो ये काफ़ी स्पेस ले ले। तो आप लोग इस तरह से जब अपने टांगेंगी कोई भी जैकेट है तो ये बहुत ही कम स्पेस लेगी और बहुत ही यूजफुल रहेगी। मेरी अगली टिप यहाँ पर पेंसिल के कटर को लेकर के है। जब हम लोग कटर कम यूज़ करते हैं या ज़्यादा यूज़ नहीं करते, उसको ऐसे ही उठाकर फेंक देते हैं। तो बस यहाँ पर मैंने कटर की ब्लेड निकाल ली है और यहाँ पे ली है मैंने आइसक्रीम स्टिक।
तो यहाँ पर देखिए बहुत ही अच्छा इसका यूज़ मैं बताऊँगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने जो कटर होता है उसकी ब्लेड निकाल ली है और ये बहुत ही अच्छी धार भी है, ऐसा नहीं है कि ये ख़राब हो चुकी है। तो यहाँ पर देखिए हम लोग लेंगे थोड़ा सा ग्लू और यहाँ पर देखिए आपको ग्लू इस तरह से स्टिक पर लगा लेना है। जब आप हम लोग स्टिक पर ग्लू लगा लेंगे और जो हम लोग ने ब्लेड कटर की निकाली है वो इसी में अच्छे से फिक्स कर देंगे। तो आप लोग अच्छे से इसमें ग्लू लगाइएगा जैसे कि ये अच्छे से फिक्स हो जाए। आप लोग जब इस कटर की ब्लेड को लगाएँगे तो थोड़ा सा बाहर की तरफ़ निकाल लीजिएगा, जिससे ये बिल्कुल अंदर की तरफ़ ना हो, क्योंकि हम लोग जो ऑर्गेनाइजर तैयार करेंगे वो बहुत ही यूज़फुल रहेगा। तो यहाँ पर देखिए इस तरह मैंने थोड़ी ब्लेड बाहर की तरफ़ निकाल कर लगाई है। उसके बाद यहाँ पर मैंने थोड़ा सा ग्लू ब्लेड के ऊपर लगा दिया है, क्योंकि इसको और भी अच्छे से मजबूती देने के लिए यहाँ पे हम लोग दूसरा स्टिक भी इसी में ग्लू की हेल्प से अच्छे से अटैच कर देंगे। तो यहाँ देखिए जब आप लोग ग्लू लगा लीजिएगा तो बहुत ही अच्छे से इसको दबा दीजिएगा ताकि बहुत ही अच्छे से फिक्स हो जाए और बिल्कुल भी इधर उधर ना हो। तो ये देखिए हम लोग का बहुत ही अच्छा सा ऑर्गेनाइजर तैयार हो गया है। तो ये हम लोग ने तैयार किया है पेपर कटर। हम लोग कोई गिफ्ट वगैरह के लिए पेपर काटते हैं या घर में बच्चों के लिए कवर चढ़ाते हैं तब पेपर काटते हैं। कॉपी पे कवर वगैरह चढ़ाना होता है तो देखिए हम लोग जब इससे काटेंगे तो बहुत ही अच्छे से ये कट हो रहा है और कितना अच्छा हम लोग का ऑर्गेनाइजर बनके तैयार हो गया है। ये हम लोग कटर जो बाज़ार से लाते हैं तो वो महँगे भी मिलते हैं तो हम लोग घर में ही, घर की ही चीज़ों से बड़ी बड़ी आसानी से इन चीज़ों को बना सकते हैं। गिफ्ट पेपर भी हम लोग को काटना होता है तो हम लोग कैंची का यूज़ करते हैं, लेकिन कैंची से अच्छा हम लोग जब इससे कट करेंगे तो बहुत ही अच्छे से हम लोग का पेपर हो या गिफ्ट पेपर हो बहुत ही अच्छे से कट होगा। आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। और यहीं पे मैं अपनी वीडियो का एंड भी करती हूँ। आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी। आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दीजिएगा और यहीं पे अपनी वीडियो का एंड भी करती हूँ। Okay, bye.